हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask board में। आज की इस वीडियो में हम लोग रसायन विज्ञान के काफ़ी महत्वपूर्ण 30 Vvi Objective प्रश्न बताएंगे, जो आपकी board परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। और आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकॉन आता है उसको दबा के ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। और आप अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो इसको लाइक भी कर दीजिए। और देखिए ये है मेरा व्हाट्सअप नंबर, आप अभी तक हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो इस पे मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। और देखिए ग्रुप में जुड़ने से ये फ़ायदा है आपको कि आपका पीडीएफ का लिंक और टेस्ट का लिंक और आपको डेली क्लास का लिंक मिलेगा। इसलिए आप लोग इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो चलिए देखते हैं पहला नंबर क्वेश्चन। पहला नंबर को क्वेश्चन है कि किस क्रिस्टल संरचना में सीमित पैकिंग अधिकतम होती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है सरल घन इकाई सेल में, ऑप्शन बी है फलक केंद्रीय सेल में, ऑप्शन सी है पिंड केंद्रीय सेल में, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके board परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि किस क्रिस्टल संरचना में सीमित पैकिंग अधिकतम होती है। तो किस क्रिस्टल संरचना में सीमित पैकिंग अधिकतम होती है, तो देखिए यहाँ पे फलक केंद्रीय सेल है, इसमें क्रिस्टल संरचना अधिकतम होती है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि हीलियम का मुख्य स्रोत है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये Vvi प्रश्न है और ऐसे ही ऐसे प्रश्न आपके board परीक्षा में पूछा जाएगा। आपको बताना है कि हीलियम का मुख्य स्रोत है। ऑप्शन ए है हवा, ऑप्शन बी है रेडियम, ऑप्शन सी है मोनाजाइट, ऑप्शन डी है जल। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि हीलियम का मुख्य स्रोत है, तो हीलियम का मुख्य स्रोत क्या होता है, तो मोनाजाइट होता है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न की कैल्शियम फॉर्मेट को गर्म करने पर बनता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके board परीक्षा के लिए और ऐसे ही ऐसे प्रश्न आपके board परीक्षा में आएंगे, इसलिए आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, यानी एक भी प्रश्न आपको छोड़ना नहीं है, शुरू से लेके अंत तक देखना है। चलिए इसका जवाब दीजिए कि कैल्शियम फॉर्मेट को गर्म करने पे क्या बनता है, तो एसिटल्डिहाइड बनता है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि सीसा है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि सीसा क्या है, तो सीसा क्या होता है, तो अतिशीलित द्रव होता है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि H two S O four है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये मोस्ट Vvi Objective प्रश्न है। ये प्रश्न आपकी board परीक्षा में पूछा जा सकता है।
आपको बताना है कि H two S O four है, ऑप्शन ए है अम्ल, ऑप्शन बी है भस्म, ऑप्शन सी है क्षार, ऑप्शन डी है लवण। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि H two S O four है तो H two S O four क्या है, तो अम्ल है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न के निम्नलिखित में प्राकृतिक बहुलक है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक बहुलक है। ऑप्शन ए है सेलुलोज, ऑप्शन बी है प्रोटीन, ऑप्शन सी है रबड़, ऑप्शन डी है इनमें से सभी। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से प्राकृतिक बहुलक कौन है। तो निम्नलिखित में से प्राकृतिक बहुलक कौन है, तो देखिए यहाँ पे रबड़ है सी ऑप्शन, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न की आयनिक ठोस निम्नलिखित में से कौन है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए और ऐसे ही ऐसे प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा। ऑप्शन है देखिए बर्फ, ऑप्शन बी है N A C L, option C है देखिए धातु एवं मिश्र धातु, ऑप्शन डी है इनमें से सभी। आपको बताना है कि आयनिक ठोस निम्नलिखित में से कौन है, तो आयनिक ठोस कौन है, तो N A C L ionic ठोस है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि नाइट्रस ऑक्साइड है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये Vvi प्रश्न है और ऐसे ही ऐसे प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा। आपको बताना है कि नाइट्रस ऑक्साइड है तो नाइट्रस ऑक्साइड क्या है। देखिए ऑप्शन है अम्लीय, ऑप्शन बी है क्षारीय, ऑप्शन सी है उदासीन, ऑप्शन डी है उभयधर्मी। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि नाइट्रस ऑक्साइड है तो नाइट्रस ऑक्साइड क्या होता है, तो उदासीन होता है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न की प्रकृति में पाए जाने वाला पॉलीमर है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि प्रकृति में पाए जाने वाला पॉलीमर है, तो प्रकृति में पाए जाने वाला पॉलीमर कौन सा है, तो देखिए यहाँ पे स्टार्च तथा सेल्यूलोज है, ये प्रकृति में पाए जाने वाला पॉलीमर है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न की किसी प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध जीवन काल स्वतंत्र है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि किसी प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए अर्ध जीवन काल स्वतंत्र है तो किसका है, तो प्रारंभिक सांद्रता का है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहे हैं, तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। हम आपको 30 Vvi objective प्रश्न बता रहे हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, यानी एक भी प्रश्न आपको छोड़ना नहीं है।
वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि श्वेत फास्फोरस को किस द्रव में रखते हैं? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए है जल, ऑप्शन बी है किरोसिन तेल, ऑप्शन सी है एथिल अल्कोहल, ऑप्शन डी है क्लोरोफॉर्म। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि श्वेत फास्फोरस को किस द्रव में रखते हैं, तो श्वेत फास्फोरस को जल में रखते हैं। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किस बहुलक में नाइट्रोजन उपस्थित है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा बहुलक है जिसमें नाइट्रोजन उपस्थित है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए नायलॉन जो होता है, नायलॉन में बहुलक नाइट्रोजन उपस्थित होता है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि किसी गैस के ठोस सतह पर अधिशोषण का मात्रा निर्भर करती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि किसी गैस के ठोस सतह पर अधिशोषण की मात्रा निर्भर करती है, तो ये किस पे निर्भर करती है? तो गैस के ताप पे भी निर्भर करती है, गैस के दाब पर भी निर्भर करती है, गैस के प्रवृत्ति पर भी निर्भर करती है। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन लिखा है उपयुक्त सभी, यानी इनमें से सभी, तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि वायुमंडल में सर्वाधिक पाए जाने वाली अक्रिय गैस है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये Vvi प्रश्न है और ये प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछा जा सकता है। आपको बताना है कि वायुमंडल में सर्वाधिक पाए जाने वाली अक्रिय गैस है, तो वायुमंडल में सर्वाधिक पाए जाने वाली अक्रिय गैस कौन सी है? तो देखिए यहाँ पे आर्गन है, तो आर्गन क्या होता है? वायुमंडल में सर्वाधिक अक्रिय गैस पाया जाता है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सर्वाधिक ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित कर सकता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है एस सी, ऑप्शन बी है एफ ई, ऑप्शन सी है जेड एन, ऑप्शन डी है एम एन। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि निम्न में से कौन सर्वाधिक ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित कर सकता है। तो देखिए जो एम एन होता है वो सर्वाधिक ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित कर सकता है। तो देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये मोस्ट Vvi प्रश्न है और ऐसे ही ऐसे प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है। तो देखिए ऑप्शन ए है सोडियम, ऑप्शन बी है लोहा, ऑप्शन सी है जिंक, ऑप्शन डी है प्लेटिनम। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो देखिए कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है? तो प्लेटिनम जो होता है प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और एक देखिए सोना भी प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाया जाता है, तो इसे भी आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर।
सत्रह नंबर प्रश्न है कि जिंक सल्फाइड का रंग है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी वीवीआई प्रश्न है। हम जितने भी प्रश्न बता रहे हैं आपको सारे वीवीआई प्रश्न हैं, इसीलिए आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। आपको बताना है कि जिंक सल्फाइड का रंग होता है। देखिए ऑप्शन है श्वेत, ऑप्शन बी है काला, ऑप्शन सी है भूरा, ऑप्शन डी है लाल। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि जिन जिंक सल्फाइड का रंग होता है तो जिंक सल्फाइड का रंग क्या होता है, तो श्वेत होता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि फैराडे का विद्युत अपघटन नियम निम्न में से किससे संबंधित है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, मोस्ट वीवीआई प्रश्न है और ऐसे ही ऐसे प्रश्न आपके board परीक्षा में पूछा जाएगा। आपको बताना है कि फैराडे का विद्युत अपघटन नियम निम्न में से किससे संबंधित है। तो फैराडे का विद्युत अपघटन नियम देखिए इलेक्ट्रोलाइट के समतुल्य भार से संबंधित है। तो देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि स्वर्ण संख्या सबसे कम होती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि स्वर्ण संख्या सबसे कम किसमें होती है। तो स्वर्ण संख्या सबसे कम किसमें होती है, तो जेलीटीन में होती है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है तो इसे आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न की किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके board परीक्षा के लिए और ये प्रश्न आपके board परीक्षा में दस बार से ज़्यादा बार पूछा गया प्रश्न है, तो इसलिए आपको इसको याद रखना है। आपको बताना है कि किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है। ऑप्शन ए है पी ब्लॉक, ऑप्शन बी है एस ब्लॉक, ऑप्शन सी है डी ब्लॉक, ऑप्शन डी है यहाँ पे देखिए एफ ब्लॉक। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि किस ग्रुप के तत्व को संक्रमण तत्व कहा जाता है। तो किस ग्रुप के तत्व को संक्रमण का तत्व कहा जाता है, तो देखिए यहाँ पे डी ब्लॉक है तो डी ब्लॉक के ग्रुप के तत्व को संक्रमण तत्व कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि विद्युतीय चुंबक बनाने के लिए किस पदार्थ का उपयोग होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि विद्युत चुंबक बनाने के लिए किस पदार्थ का उपयोग होता है। तो विद्युत चुंबक बनाने के लिए नर्म लोहा का उपयोग होता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहे हैं आपको रसायन विज्ञान के, तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। और आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकॉन आता है उसको दबा के ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे।
आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन लायोफिलिक कोलाइड है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि निम्न में से कौन लायोफिलिक कोलाइड है। तो निम्न में से कौन लायोफिलिक कोलाइड है, तो जो देखिए यहाँ पे दूध जो है ये लायोफिलिक कोलाइड है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि तापमान में वृद्धि के साथ धातु की चालकता पे क्या प्रभाव पड़ता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए है बढ़ती है, ऑप्शन बी है घटती है, ऑप्शन सी है अपवर्तित रहती है, ऑप्शन डी है दुगुनी हो जाती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि तापमान में वृद्धि के साथ धातु की चालकता क्या होती है। तो तापमान में वृद्धि के साथ धातु की चालकता घटती है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से एक आयनिक यौगिक है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। ऑप्शन ए है एल्कोहल, ऑप्शन बी है हाइड्रोजन क्लोराइड, ऑप्शन सी है शक्कर, ऑप्शन डी है सोडियम नाइट्रेट। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से एक आयनिक यौगिक है। तो निम्नलिखित में से आयनिक यौगिक कौन है, तो सोडियम नाइट्रेट है। तो देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि सल्फाइड अयस्क का सांद्रण प्रायः निम्नलिखित विधि द्वारा किया जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किस विधि द्वारा किया जाता है। तो सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण फेन उत्प्लावन विधि द्वारा किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि आयोडोफॉर्म को सिल्वर पाउडर के साथ गर्म करने पे बनता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, मोस्ट वीवीआई प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि आयोडोफॉर्म को सिल्वर पाउडर के साथ गर्म करने पे क्या बनता है, तो एसिटिलीन बनता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि विद्युत स्विचों का निर्माण होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये वीवीआई प्रश्न है और ये प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछा जा सकता है। आपको बताना है कि विद्युत स्विचों का निर्माण होता है, तो विद्युत स्विचों का निर्माण किससे होता है, तो बैकालाइट से होता है। तो देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि कच्चा लोहा में कौन सा तत्व अत्यधिक मात्रा में अशुद्धि के रूप में उपस्थित रहता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि कच्चा लोहा में कौन सा तत्व अत्यधिक मात्रा में अशुद्धि के रूप में उपस्थित रहता है। तो देखिए ये कार्बन जो होता है वो कच्चा लोहा में अशुद्धि के रूप में उपस्थित रहता है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि ईथर में ऑक्सीजन परमाणु है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है।
आपको बताना है कि ईथर में ऑक्सीजन परमाणु है तो क्या होते हैं, तो सक्रिय होते हैं। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न के निम्नलिखित में से कौन सा उभयधर्मी ऑक्साइड है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, वीवीआई प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा एक उभयधर्मी ऑक्साइड है, तो इनमें से कौन एक उभयधर्मी ऑक्साइड है? तो देखिए जेड एन ओ जो होता है वो उभयधर्मी ऑक्साइड होता है। तो देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हम आपको रसायन विज्ञान के काफ़ी महत्वपूर्ण तीस Vvi Objective प्रश्न बता दिए हैं जो आपके बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना था। आप लोग उम्मीद है कि आप लोग वीडियो को स्किप नहीं किए होंगे, इसको शुरू से लेके अंत तक देखे होंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन आता है उसको दबा के ऑल पे कर लीजिए ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। Thanks for watching, मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.